तो इसका प्राइजेस वगैरह हम लोग बताएं तो सेकंड हैंड ये मार्केट में आपको वन, ये देखिए। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया ही होंगे। मेरे सब्सक्राइबर जो ठहरे, अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बढ़िया हो जाइए। दोस्तों फिर मैं एक वीडियो लेके आया हूँ आज फिर से एक नए कार, एक सेकेंड हैंड कार के बारे में डिटेल्स बताने के लिए, ताकि आपको dubai के मार्केट में इंफॉर्मेशन मिलती रहे कि अपडेट क्या है, क्या है मार्केट का स्टेटस, कैसा सेकेंड हैंड लग्जरियस कार कितने प्राइस में मिल सकता है। तो आज मैं आया हूँ thanks to international motor जी की, ये देखिए इन्होंने मुझे जो अलाउड किया। तो मैं शुरू करता हूँ आज Lexus car को लेके, क्योंकि मेरे चैनल पे आपने जितने भी, भी गाड़ी देखे होंगे, या तो फरारी या तो lamborghini या तो टोयोटो, तो आज पहली बार मैं लेके आ रहा हूँ Lexus. शुरू करते हैं चाबी के साथ। ये उसका कुछ चाबी है, कौन सा मॉडल है, कितने प्राइस में है, वीडियो के एंड तक बने रहे, पूरा डिटेल्स मैं शेयर करूँगा। अभी हम शुरू करते हैं की से लेके। तो यहाँ पे आपको फंक्शंस दिख रहे हैं, लॉक, अनलॉक और पीछे बूट का ओपन होने का, फिर साउंड, ये जो अलर्ट साउंड है, अगर आप काफ़ी दूर हैं और आपको कार पार्किंग में ढूंढना है तो ये ऐसे करके आप कर सकते हैं। और नेक्स्ट मैं आपका इसका ओपन करके दिखा करता हूँ। पहले मैं इसको अनलॉक करता हूँ। अब देखिए मैं ये देखिए फंक्शन ज़बरदस्त, एकदम अच्छा खासा बूट स्पेस है। फंक्शंस पूरे यहाँ पे दिए हुए हैं और ये यहाँ पे स्विच दबाने से ये ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा, मतलब पूरा हाइड्रोलिक सिस्टम दिया हुआ है। हाइड्रोलिक काफ़ी मजबूत है। ये देखिए हाइड्रोलिक टू थाउजेंड सेवनटीन का ये मॉडल है, उस हिसाब से अभी भी कंडीशन काफ़ी अच्छा है। सेकेंड हैंड देख के तो नहीं लग रहा है। बाकी यहाँ पे अगर स्विच देखेंगे इसको ओपन करके तो यहाँ पे स्टेपनी टायर भी दिया हुआ है और स्पेस काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे स्विच कर सकते हैं, मतलब बेड अगर आपको और भी स्पेस चाहिए तो इसको आप टर्न ओवर करवा सकते हैं। लेफ्ट एंड राइट का यहाँ पे दिया हुआ है। लाइट यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे भी स्विच ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे ऑफ लाइट यहाँ पे दिया हुआ है, ऑफ ऑन कर सकते हैं यहाँ पे। चलिए और आगे चलते हैं। अभी मैं इसको बंद करता हूँ। ये देखिए, मतलब हाथ लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, ऑटोमेटिकली फुल्ली हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको पेट्रोल सेक्शन है जो प्रेस करने से ओपन हो जाता है, ये देखिए। और बाकी लाइट्स वगैरह काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पे। Lexus है, काफ़ी अच्छा ब्रांड है, लोग इसको लग्जरियस के नाम से जानते हैं। dubai मेड होता है मोस्टली, इसके बाहर के आ, देखें देखने को नहीं मिलेंगे। Lexus एक यू ए ई में काफ़ी वैल्यूएबल नाम है जो Lexus जानते हैं अच्छी तरह से तो उनको मालूम है। पीछे हम लोग ओपन करके देखते हैं कैसा स्पेस अवेलेबल है। पीछे काफ़ी अच्छा लेदर फिनिशिंग दिया हुआ है, brown in colour, brown and black में दिया हुआ है और पूरा सॉफ्ट टच है, लेदर फिनिशिंग किया हुआ है। यहाँ पे हालांकि प्लास्टिक है ये वाला, लेकिन अच्छा मटेरियल दिया हुआ है। यहाँ पे लगभग देखा जाए तो तीन सीटर है, मतलब तीन जन आराम से यहाँ पे बैठ सकते हैं। स्पेस जो लेग स्पेस है वो भी काफ़ी अच्छा है। एक बार आपको दिखा देते हैं लेग स्पेस। तो लेग स्पेस भी it's quite wide range है। हाइट हाइट अगर बोलेंगे तो मेरे यहाँ से मैं फाइव पॉइंट इलेवन हूँ, हाइट उस हिसाब से भी अच्छी खासी दी हुई है। एसी के फंक्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। काफ़ी सेक्सी वाला, काफ़ी ही चॉकलेटी टाइप का कलर है यहाँ पे। ये काफ़ी स्मूथ और आरामदायक है। मैं अगर आपको बैठ के दिखाऊं तो मुझे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। बैक पेन वैक पेन ऐसा नहीं लगा है। लॉन्ग ड्राइव के लिए बेस्ट कलेक्शन है। स्पीकर्स वगैरह यहाँ पे दिए हुए हैं, यहाँ पे ट्विटर दिया हुआ है, यहाँ पे स्पीकर्स दिए हैं। हालांकि कौन से ब्रांड का है ये तो फिलहाल नहीं बता सकता क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे ऐसा कुछ ब्रांड तो दिया नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली अच्छा ही ब्रांड होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसको सीट एडजस्टर दिया हुआ है मैकेनिकल। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एडजस्ट हो रहा है और मतलब सीट बैक में भी अच्छा खासा आप एडजस्ट कर सकते हैं। हैंड रेस्ट यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए हैंड रेस्ट दिया हुआ है। साथ में इसको आप एक थोड़ा सा स्पेस भी दिया हुआ है कुछ रखने के लिए आपके पर्सनल स्टफ्स। पे ओपन करते तो यहाँ पे ग्लास होल्डर भी दिया हुआ है, काफ़ी कूल सा है। चलिए सामने देखते हैं, ड्राइविंग सीट में जा बैठ के देखते हैं कि कैसा क्या क्या फील अवेलेबल है। तो ड्राइविंग सीट में हमको क्या क्या मिल सकता है। ड्राइविंग सीट वहाँ पे है, यहाँ पे हम पैसेंजर सीट में पैसेंजर सीट में काफ़ी सारे चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो मैं इधर आता हूँ, ये हाइट प्लस सीट एडजस्ट करने के लिए सीट एडजस्ट करने के लिए अगर मुझे ये फ्रंट एंड बैक में करना है तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। ये देखिए सीट अप एंड डाउन जा रहा है, आपको दिखा सकता हूँ। ये देखिए डाउन जा रहा है सीट। प्लस अगर मेरे को फ्रंट पे लाना है तो ये देखिए फ्रंट जा रहा है, और ये अगर बैक में करना है ये बैक में जा रहा है। और ये सीट अगर सीट वहाँ पे मतलब ये जो सीट अगर मुझे एडजस्ट करना है तो यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं ना। फुल्ली ऑटोमेटिक सिस्टम है और स्पेस तो पीछे तो अच्छा खासा है ही, यहाँ पे भी अच्छा खासा है। Lexus का यहाँ पे आपको घड़ी दिखने को मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छा है और एक्यूरेट टाइम दिखा रहा है। अभी ग्यारह बजने वाले हैं, सुबह का टाइम है, गर्मी सर पे एकदम पूरा चढ़ा हुआ है। तो ये ऐसा कुछ फंक्शंस है। यहाँ पे भी कप होल्डर्स दिए हुए हैं, यहाँ पे फंक्शंस वगैरह अवेलेबल है, फुल्ली ऑटोमेटिक है, एसी का पॉइंट दिए हुए हैं, स्क्रीन है। चलिए मैं ड्राइविंग सीट पे बैठ के आपको दिखाते हैं कैसे है। तो तो गाड़ी स्टार्ट करने के बाद सबसे पहले मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे Lexus का लोगो दिखाई दे रहा है स्क्रीन में, काफ़ी अच्छा है। स्पीकर भी अभी यहाँ पे,
Today is Thursday, seventeenth August.
So great, ये भी बताता है फंक्शन कि टुडे is seventeenth अगस्त और क्या है नहीं है ये भी बता रहा है अच्छा खासा। ओके, तो यहाँ से आप एसी का कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ पे कम ज़्यादा आप देख सकते हैं। और बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, यहाँ से दबाने से वहाँ, यहाँ से अगर मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे भी फंक्शन दिखा देता है कि मैं कौन सा क्या प्रेस कर रहा हूँ। बाकी ऑटोमेटिक यहाँ पे सिस्टम देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सारे फंक्शंस दिए हुए हैं, विंडो अप एंड डाउन के भी। और यहाँ पे आपको मिरर दिख रहा है। यहाँ पे पैसेंजर ड्राइविंग सीट में आपको एक नॉर्मल सा मिरर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा जो लाइट ऑन ऑफ के साथ ओपन होता है। पैसेंजर साइड के भी, भी यही सेम फंक्शनलिटी आपको देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पे भी अच्छा खासा एक स्पेस यहाँ पे दिया हुआ है एसी के। यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट देख पा रहे हैं। ऑटोमेटिक सिस्टम है यहाँ पे, ऑटो ड्राइव में भी मोड है। आ, बाकी क्रूज कंट्रोल वगैरह है, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग है। स्टीयरिंग जो है यहाँ पे जो है ये अगर इसकी फिनिशिंग बोलूँ तो ये नॉर्मल सा एक प्लास्टिक लग रहा है, लेकिन यहाँ आपका लेदर दिया हुआ है, अच्छा खासा है। लोगो यहाँ पे अच्छा खासा एक देख पा रहे हैं। डैशबोर्ड के सामने जो स्क्रीन है डे टाइम में तो अच्छा लग ही रहा है, नाइट पे भी ऑब्वियसली बेस्ट लगेगा। अब मैं आता हूँ इसके, तो जब भी मैं बंद करता हूँ तो ऑटोमेटिक सीट एडजस्ट भी हो जा रहा है। और अब मैं आता हूँ इसके प्राइजेस वगैरह में। तो प्राइजेस ये सेकंड हैंड है, टू थाउजेंड सेवनटीन मॉडल है, जी सी सी ब्रांड है। तो इसके प्राइजेस जो है यहाँ, तो इसका प्राइजेस वगैरह हम लोग बताएं तो सेकंड हैंड ये मार्केट में आपको one lakh twenty eight thousand dirham में मिल जाएगा। फाइनेंस भी अवेलेबल है, जीरो डाउन पेमेंट पे भी आप कर सकते हैं, finance ten percent twenty percent दे के भी आप कर सकते हैं। डिस्काउंट भी अवेलेबल है, अगर इनके पास आते हैं तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। बाकी प्राइजेस स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पे मिल सॉरी आप यहाँ पे डिटेल्स वगैरह देख सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है, आप अगर चाहे तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके भी आप पूछ सकते हैं कि कैसा है, क्या है, क्या डिटेल्स, अगर आपको इससे ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो। तो ये था आज का वीडियो, आ, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बताइएगा। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए, नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए और एक लाइक कीजिए अगर कार अगर ये आपको स्पेसिफिकेशन अच्छा लगा हो। डिसलाइक कीजिए अगर नहीं अच्छा लगा हो। फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग पे, तब तक के लिए बाय बाय।